के नमस्कार जोती सिंद्रानी में आपका स्वागत है आज मैं आपको बताओंगे एजिंग कैसे करें बहुत सारे बियूर्स पूछते क्या है कि किस उम्र में उन्हें सफलता मिलें या पिर किस उम्र में क्या घटना घटेगी उनके साथ में तो वही सारी बाते आज में आपक बताऊंगी लेकिन परवत के बारे में पुरा बताऊंगी किसे हम लोग एजिंग करेंगे कि उम्म्र कैसे जानेंगे कैसे हमारे साथ कौन घटनाए होंगे उस चीज को जानेंगे तो आई यह हम लोग अपना टापिक शुरू करते हैं तो देखें जैसा कि आपको यह हतेली एक दिख रही है सबसे पहले आपको यह जानना होगा कि हतेली में परवत कौन सी होती है जो कि बहुत सारे लोग जानते भी है ऐसे आपका मीरी फ्मिर तो जिससे सनी की फिंगरं बोलते हैं उसके नीचे की एरिया को हम लोग क्या बोलते हैं grab sat ini pm यहां पर बोलते हैं और तेक है और उसके बाद आपको यह हो गई आपकी तो आप स्मॉल फिंगर बोलते हैं कनिस्टा फिंगर बोलते हैं इसके नीचे के छेट को हम लोग बुद्ध परवद्जिसे की मरकरी माउंट बोलते हैं ठीक है यह हो गई अब हम लोग जानते एज कैसा पता चलेगा हमें तो देखिए यह जो सेटन के माउंट का जो एज होता है इस यहां से यहां तक को आप देखोगे तो इसको हम लोग 16 साल बोलते हैं 16 साल की उमरे ठीक है यह जो गया आपके 16 साल और वही आपको यह गुरू का फिंगर और आपका यह सनी फिंगर इसके बीच का जो है यह एडिया इस एडिया को देखिए मेरे हाथ से आप समझ सकते हो देखिए यह जो आपका इंडेक्स फिंगर है इसके नीची के एडिया को हम लोग क्या बोल दिये 16 साल ठीक है आप क्या इस तरह से हाथ रखोगे आप तो आपको क्या यह आपका सरी का परवत है तो सनी और गुरू सनी और गुरू के बीच का जो यह एडिया है ना कि सनी का तर्टी टू का यह मानते हैं इसे हम लोग थार्टी टू यह मानते हैं यानि कि आपके इस एरिये पे यदि कोई निगेटी पॉजेटिव चिन हो तो इसका एफक्ट आपको थार्टी टू यह में मिलेगी ठीक है यह किलिए रहा अब देखिए आप क्या है फिर जस्त उसी कशला करना है हमें इस दोनों के बीच का सेतरा नहीं सिंगर और देटेए के डिया को हम लोग कि परकान पर इस बोलते हैं तो इसा प्रेशा यह 56 इसलिए किसी भी ऐस्ट्रोलाजर के पास आप जाओगे तो आप पूछो कि किस एज में हमें क्या होनी तो उन्हें यह चीज़ पता होती है कि इस एज में आपको यह होगी क्यों कैसे पता होती इस तरह से वह एजिंग करना जानते हैं तो आपको यह हो गई सूरी परवत के की एड़िया को हम लोग फिप्टी शिक्स का यह बोलते हैं ठीक है और इन दोनों के बीच ऑटी यह हुगई आप के 56 उसी परकार आप आजब यह इधार सूरी पर्वत और बध पर्वत शूरी का फिंगर बध का फिंगर के बीच का अधिण की बीच का परवत के एर्या को हम लोग बोलते हैं और आपके यह मरकरी मांट के नीचे की एरिया को हम लोग 80 साल बूलते हैं ठीक है आप देखिए यह तो हो गई हमारी पर्वत की एजिंग की इसी तरह का हम लोग करते हैं परवत में यानि कि आपके गुरू परवत पर कोई सूप चिन हो तो आपको 16 साल में उसकी फायदा मिलना शुरू हो जाए देखिए अब इसका मतलब सिर्फ यह है कि सिर्फ यह माउंट का बताएगा आप इस पे रेखाएं कैसी है रेखाओं का किस तरह से फॉंडेशन है रे रेखाओं का एक चीजा और मैं बताती हूं मस्तिक स्रेखा को एजिंग करते हैं कैसे तो यह होगा इसी तरह हम लोग यहां पर हट लाइन को ड्रॉ करेंगे तो हट लाइन का भी एजिंग अलग परकार से होता है ठीक है तो आपको यह पहले देख लिजे इस तरह से हो तो यह आप परवत का हो गया की परवत कि इस तरह से जीवन रखा यह तो आपको जिवननेगह केसा में निखलेगी या भुल मॉन से Мы Christmas कि अंद्रुनी मंगल के छेत्र से निखे तो यह देखिए आपका यहां पे माली जे इस तरह से अल आप इसको कैसे जो गए तो देखे ये आपके जीरो ठीक है आप पांच बराबर साल में आप इसको बांटो यह होगे एकदम लास जहां पर स्टार्टिंग है वह आपकी पांच साल देखिए ऐसे भी बोला जाता है कोई भी बच्चा छे साल तक अपने माता पिता के कर्म कैनुसार उनके साथ घटनाए दुर घटना इसी लिए आपको फाइब यह हो गई आपके फाइब यह आप देखिए इसी तरह पांच बराबर वागों में आप लिजए देखिए इसी तरह आपका हो गया है दस इस तरह 15 20 25 35 45 इसी तरह यदि आपके कर्टल के इकदम पीछे चला जाए माइंड लाइन किसी का भी तो य करते हैं और इसी एजिंग पे हम लोग बताते हैं सामने वाले को कि आपको इस एज में हाथ देखके यह होने वाली है देखिए हर चीज लॉजिक है एबिडेंस है प्रूब्ड है तब कोई जोतिस बोलता है ऐसे कोई जोतिस भाविस्वारी नहीं कर सकते हैं वह भगवान भगबाद नहीं होते हैं ठीक है वो आपके हाथ की रेखाए आपके कुंडली के दसा महादसा ग्रहों को देखके कर सकते हैं ठीक है और एक चीज़ में और बोला चाहते हूं यदि आप कि si koha तो यह भी आपको देखना औंगा आप हाथ देख कहा रहे हो आप यह इंडिया में देख रहे हैं तो आफ उस्में दोसादी कर सकते हो अरड़कत delivering लिए सह मतलब नहीं बनता है वह साल काल मेंन बहुत सारी रिलेसंट सब डेक थे ला पर पर घाल रियुस्म Warsaw लिए हमें देश काल पातर बहुत कुछ देखना पड़ता है फिर जाके हमें प्रडिक्शन करनी होती है तो आज मैं आपको सिर्फ एजिंग के बारे में बताएं कि परवत को इस तरह से जानेंगे इतने साल में आपको यह मिलें आप खुद अपने हाथ को देख के आप अपन बता सकते हो तो आज के लिए बस इतना ही यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए तो आज के लिए बस नहीं नमस्कार